नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में, जिसमें आप देख सकते हैं UP Anm bharti 2022 को लेकर कुछ महत्वपूर्ण चर्चा मैं आपसे करने वाला हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने अभी मेरे पास जो मैंने पहले एएनएम से रिलेटेड वीडियो डाली थी, उसमें बहुत से लोगों के कमेंट ये आ रहे थे कि सर मेरे नंबर इतने थे, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, या इस तरीके की बहुत सारी कमेंट मेरे पास में आ रही थी। तो मैं आपको बता दूं कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनका भी सिलेक्शन होगा। जी हाँ, एक बार फिर से बोल देता हूं, जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनका भी सिलेक्शन होगा। सेकंड merit list में इनका भी कम नंबर पर चयन एससी ओबीसी का, ये कैसे होगा पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप में समझाने की कोशिश करूंगा। तो आयोग की तरफ से सेकंड merit list कब तक आ सकती है ये भी मैं आपको कंफर्म करके पूरा ही बता दूंगा, और किस तरीके से वो चयन प्रक्रिया रहेगी, जिन लोगों जो लोग रह गए हैं उनका सिलेक्शन कैसे होगा, क्योंकि आपको भी पता है बानवे सौ बारह पदों पर वैकेंसी थी। तो आप लोग जानते ही हैं कि बानवे सौ बारह पदों पर वैकेंसी थी, जिसका एग्ज़ाम हो चुका है और मैं आपको बता दूं इसका Result भी आ चुका है। तो Result आने के बाद मैं आपको बता दूं कि ये जो बानवे सौ बारह पद हैं ये सारे नहीं भरे गए, यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो बानवे सौ बारह पदों पर वैकेंसी थी, बानवे सौ बारह पर, उसमें से मात्र आठ हज़ार अट्ठारह पद भरे गए हैं। मतलब जो अभी Result जारी हुआ है वो आठ हज़ार अट्ठारह पदों का Result जारी हुआ है, यानी कि जो ऊपर की वैकेंसी हमारे पास में बच गई है, ऊपर की जो वैकेंसी हमारे पास में बची हुई है, उन वैकेंसियों पे अब सेकंड merit list जारी होगी। वो कैसे होगी मैं आपको बता दूं कि जो अभी तक पहले जो Result जारी हुआ है, पहले तो इन सब लोगों को joining मिलेगी, जिन लोगों का dv हो चुका है, जिनका पूरे तरीके से फाइनल सिलेक्शन हो चुका है, पहले इन लोगों को joining मिलेगी। उसके बाद में क्या होगा, उसके बाद में क्या होगा ये भी समझिए आप। dv में जो लोग रह गए थे, यानी कि जो dv तक पहुँचे लेकिन किसी कारणवश dv में रह गए, फिर उनको वरीयता दी जाएगी। फिर नंबर दो पे किसे दी जाएगी, जिसकी डेट ऑफ बर्थ में जो छोटा जो बड़ा होगा उसको वरीयता दी जाएगी। यानी कि किसी के नंबर सेम हैं, कोई दो कैंडिडेट हैं उनके नंबर सेम हैं, सेम होने के बाद में जो उम्र में बड़ा होगा, जिस डेट ऑफ बर्थ जो उम्र में बड़ा होगा उसको वरीयता पहले दी जाएगी। अब बात करते हैं नंबर तीन की। तो नंबर तीन के लिए बता दूं कि जो ये बाकी पद है और जो करीब फाइनल मेरिट से दो नंबर, तीन नंबर इस तरीके से रह गए हैं, यानी कि सपोज करिए आप के पचास नंबर पे मेरिट लगी जनरल की या किसी की भी मान लो पचास नंबर पे मेरिट लगी, तो पचास नंबर मेरिट तक जितने बच्चे सेफ जोन में जा लिए जिनका डीवी हो चुका उनकी joining होगी। और जब सेकंड merit list आएगी तो उसमें क्या होगा, जब बच्चे तो पूरे पचास नंबर पे फाइनल मेरिट लग गई, लेकिन बच्चे वे हमारे जो रिक्त पद हैं वो फिर भी खाली रह गए। तो पचास नंबर पे अगर मेरिट लगी और सेकंड merit list में पैंतालीस तक के बच्चे लिए जाएंगे, यानी कि आपके नंबर भी घटेंगे। अगर आप जनरल की पचास पे है और कोई बंदा एक दो नंबर से रह गया है तो उसको भी बेचिंत हो जाने की ज़रूरत है। और जब ये पैंतालीस पे मेरिट लगा के बच्चे ले लेंगे उसके बाद में ये waiting list जारी करेंगे। Second merit list, waiting list, पूरा तरीका मैंने आपको समझा दिया है। अगर अब भी कोई डाउट बचा है तो हमें कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं। ये कब तक आएगी ये भी मैंने आपको बता दिया है कि पहले 16 अगस्त से, आज 15 तारीख है, 16 अगस्त से इनका प्रोसेस स्टार्ट होगा दोबारा, मतलब जो इसमें बची हुई प्रक्रिया है उसको धीरे धीरे पहले ही पूरा करेंगे। जो भी मतलब रह रहा है, जो भी मतलब आगे की प्रक्रिया है, जो मतलब अब तक फाइनल Result में फाइनल सिलेक्शन हो चुका है जिनका, उनकी joining की प्रक्रिया पहले ही करेंगे। उसके बाद में सेकंड merit list आएगी। तो बच्चों को इंतज़ार करने की ज़रूरत है। और सीट मैंने आपको बता दिया है कि बानवे सौ बारह पद हैं और बानवे सौ बारह सीट नहीं भरी गई है। और सभी बच्चों को, जितने भी स्टूडेंट हैं, सभी को एक मंच पर आने की ज़रूरत है, एकजुट होने की ज़रूरत है, अपने लिए आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। अगर आपने आवाज़ अपनी नहीं उठाई तो ऐसा हो सकता है कि पहले जो कुछ एग्ज़ाम हुए थे उसमें कोई सेकंड merit list नहीं आई थी, हालांकि उनकी सीटें भी पूरी नहीं भरी थी, कुछ पद रिक्त भी रह गए थे, लेकिन इन्होंने सेकंड merit list जारी नहीं की थी। तो ऐसा भी आयोग कर सकता है। तो अगर अब ज़रूरत है तो सिर्फ आवाज़ उठाने की। आपको हम वीडियो बनाकर दे देते हैं, मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, लेकिन आप ना तो वीडियो पूरा देखते। हम आपको एक मंच पे इकट्ठा करना चाहते हैं, आप लोग एक मंच पे इकट्ठा भी नहीं होना चाहते। देखो, हक के लिए हर कोई लड़ता है और आपको भी लड़ना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप नहीं लड़े, आप अगर ऐसे ही बैठ गए भगवान के भरोसे, तो ये मान लेना कि आप शायद सेकंड merit list ना आए। और अगर आज आपने अपने हक के लिए आवाज़ उठाई तो सेकंड merit list अवश्य जारी करेगा आयोग। आगे आपका जो भी कोई डाउट होगा हमें कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। कोई भी पर्सन होगा आपका, हमें कमेंट करिए, हम आपको जवाब, हमारी टीम आपको जवाब देगी। और आगे जैसे ही कोई हमें सूचना मिलती है तो हमारे द्वारा आपको सबसे पहले अवगत करा दिया जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर ले, ताकि भविष्य में जैसे ही हम अपने चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।